Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग KFC Big Bash League T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Sydney Sixer versus Brisbane Heat के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आ, ये टूर्नामेंट को कवर किया जाएगा इसी यूट्यूब चैनल पर। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर त्रिपुरा वुमेन्स टी ट्वेंटी के वीडियोस मिल जाएंगे, साथ ही में यहाँ से आइस टी टेन के वीडियो भी यहाँ पर मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप लोग सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे ही मिलने वाली है। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले ये बता दूं आपको कि इनका री मैच है। इनका पहला मैच यहाँ पर फर्स्ट जनवरी को यानी कि नए साल को ही खेला गया था, जहाँ पर ब्रिस्बेन हीट ने बाजी मारी थी और काफ़ी अच्छी तरह से वो विन हुई थी। मैं यहाँ पर बात करें इस मैच की तो ये बारह बजकर पैंतीस मिनट पर North Sydney Oval, Sydney Oval Australia में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, रन अच्छे खासे बन सकते हैं यहाँ पर। और एवरेज बात करूँ तो ऐसे एक सौ साठ साठ के प्लस स्कोर बन सकता है। हालांकि इस ग्राउंड के ऊपर अभी तक कोई भी मेंस टी ट्वेंटी मैच नहीं हुआ। इससे पहले डब्ल्यू बी बी एल यानी कि जो वुमेंस बिग बैश लीग होता है ना, वो यहाँ पर खेला गया था, लेकिन मेंस टी ट्वेंटी ना तो कोई इंटरनेशनल हुआ है और ना ही कोई डोमेस्टिक हुआ है। तो यानी कि पहली बार खेलेंगी कोई भी मेंस टीम यहाँ पर। ओवरऑल चेजिंग रिकॉर्ड की बात करूँ तो ऐसे पाँच मैच खेले गए, जहाँ पर तीन बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, दो बार यहाँ पर चेजिंग करते हुए टीम ने जीती है। हेड टू हेड की बात करूँ तो ऐसे सत्रह मैच के अंदर चार बार ब्रिस्बेन हीट ने जीता है, तेरह बार यहाँ पर सिडनी सिक्सर्स ने जीता हुआ है। लेकिन लास्ट मैच के अंदर बाजी ब्रिस्बेन हीट ने मारी थी और 200 प्लस का आंकड़ा इन्होंने पार किया था, 224 रन किए थे पहली बैटिंग करते हुए। यहाँ पर भी पहली बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज है, तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करके एक बड़ा स्कोर यहाँ पर खड़ा करना चाहेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं सिडनी सिक्सर की। तो सिडनी सिक्सर ने अभी तक सात मैच खेली है, जहाँ से चार मैच वो जीती है, तीन मैच वो हारी है। तो अभी तक इनका टूर्नामेंट काफ़ी अच्छा गया है, लेकिन लास्ट मैच वो आ रही है तो थोड़ा सा confidence level up and down रहेगा। ओपनिंग की बात करूँ तो ऐसे लास्ट मैच के अंदर जोस फिलिप और यहाँ पर जेम्स विंस ने ओपनिंग किया था, लेकिन शायद टीम आज डेनियल ह्यूजिस की जगह पर अगर कुर्टिस पैटरसन होंगे, क्योंकि कुर्टिस पैटरसन अभी फिट है तो शायद इस मैच को खेल सकते हैं। तो यहाँ पर ओपनिंग कौन करवा सकता है, तो जोस फिलिप की जगह पर जैसे कुर्टिस पैटरसन ओपनिंग आ सकते हैं और ये भाई साहब जा सकते हैं बेंच के ऊपर। वन डाउन आएंगे यहाँ पर जेम्स विंस। तो इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो ऐसे आ, मेरे ख्याल से तीनों इंपॉर्टेंस रहेगा। अगर पहली बैटिंग आती है तो हम लोग तीनों को लेके जाएंगे, जोस फिलिप, जेम्स विंस और यहाँ से कुर्टिस पैटरसन तीनों को लेके जाएंगे। डेनियल ह्यूज ओके ओके है यहाँ पर, अगर कोई चॉइस ना मिले, अगर खेलते हैं तो देखे देखा जाएगा इनके बारे में। हालांकि प्लेयर अच्छा है और थोड़ा सा कंसिस्टेंट प्लेयर है और कई बार बड़ी पारियाँ भी खेल चुका है, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो नो डाउट। मोजेस हेनरिक को भी के लिए मैं सजेस्ट नहीं करता, आप लोग यहाँ से इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो क्योंकि I think head to head आंकड़े इनके थोड़े से अच्छे हैं, तो थोड़ा सा भरोसा कर सकते हो। हो सकता है यहाँ पर एक आधी ओवर्स भी करवा सकता है और टीम की कैप्टनशिप करवा रहा है, तो आप लोग इनको डिफरेंस में ट्राई करोगे। डिफरेंस में क्योंकि बैटिंग सेक्शन से हमें कुछ बड़े प्लेयर्स को भी लेना है। सबसे पहले तो ऐसे जेम्स विंस को हमें लेना पड़ेगा क्योंकि कंटिन्यूसली बंदा फॉर्म में। इनके अलावा यहाँ से जॉर्डन सिल्क अच्छे फॉर्म में है, लेकिन इनका इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि इनको अगर जल्दी खेलने को मिल जाता है, यानी कि जल्दी मीन्स ऐसे अंडर टेन ओवर्स के अंदर, तो ये बड़ी पारी हमेशा खेलते हैं। यहाँ से फोर्टी वन, थर्टी, इकतालीस एक बार, छत्तीस एक बार और, तो यही बात है कि अगर विकेट्स जल्दी गिरेंगी यहाँ पर दो विकेट अगर पावर प्ले से पहले या फिर दस ओवर से पहले पहले अगर दो विकेट्स गिर जाती है तो यहाँ पर अगर जॉर्डन सिंह आ गए तो इनकी तरफ से बड़ी पारी खेल सकते हैं। तो इनको थोड़ा सा डिफरेंस में ट्राई करेगा। आप लोग इनको स्मॉल लीग में भी लेके जा सकते हो नो डाउट। डैनियल क्रिश्चियन के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि बंदा ओवर्स भी करेगा एक आधी, बंदे ने ओवर्स भी की, विकेट्स भी निकाली। इनको भी थोड़ा सा रिस्की तौर पर ट्राई कर सकते हो। हालांकि इसके पहले इन्होंने इक्कीस रन भी किए थे। हेडन केयर एक बार फिर से हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। बंदा अच्छा फॉर्म में बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों ही से, तो इनको ट्राई कर सकते हैं। बेन ड्वार्शुइस पिछली तीन मैच के अंदर लगातार विकेट्स निकाल रहे हैं, ये बंदा भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है। आ, वैसे सीन एबोट की बात करूँ तो इनका क्या है ना कि इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड्स काफ़ी ज़बरदस्त है। मैंने इनको लास्ट मैच के अंदर कैप्टन भी किया था, जहाँ पर उनको एक विकेट मिली थी। हालांकि मुझे उम्मीद थी यहाँ पर ये कि तीन से चार विकेट निकालेंगे, तो यही उम्मीद एक बार फिर से बरकरार रखेगी। इनको थोड़ा सा ग्रैंड लीग वगैरह में या फिर थोड़ा सा रिस्की खेलो तो इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर एक बार वापस ट्राई कर सकते हो। चार ओवर्स पूरी करवाएगा, डेथ ओवर्स में आता है यहाँ पर अट्ठारहवीं और बीसवीं ओवर्स की गेंदबाजी ये भाई साहब ने की थी यहाँ पर सीन एबोट ने, तो भरोसा इनके ऊपर पूरा रहेगा। जैक्सन बर्ड को एज अ डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो। हालांकि सेफ पिक है, हालांकि लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस गया था, भाई की जमकर पिटाई भी हुई थी, लेकिन इससे पहले इन्होंने चार मैच के अंदर लगातार विकेट निकाले हुए हैं, तो ट्राई कर सकते हो। नवीद भी पिछले तीन मैच के अंदर कंसिस्टेंट नहीं रहे, इसके पहले पहली दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट निकाले थे, तो इन दोनों में से किसी एक को आप लोग ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग की बात करो तो ऐसे बेन ड्वार्शुइस और जैक्सन बर्ड है। डेथ ओवर्स में ऐसे शेन अबोट के साथ यहाँ पर हेडन केयर है। बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगे, कौन कौन खेल सकता है तो ये आ सकते हैं यहाँ पर। क्रिस जॉर्डन आएंगे और यहाँ पर नवीद जाएंगे।
इजहारुल्लाह नवीद, ये भाई सब बेंच में आएंगे। कुर्तिस पैटरसन, डेनियल ह्यूजेस की जगह पर आ सकते हैं और और कोई बदलाव नहीं हो सकता। यहाँ से स्टीफन ओ केफे की जगह शायद नहीं बनेगी, तो वही बात है, ये दोनों खेल सकते हैं यहाँ पर, कुर्तिस पैटरसन और क्रिस जॉर्डन। बात करो ब्रिस्बेन हीट की, ब्रिस्बेन हीट हीट यहाँ पर अभी तक छः मैच खेले हुए, जहाँ पर दो मैच वो जीती है। हालांकि इनका क्या है ना कि पहले दो मैच हारे, फिर एक मैच जीते, इसके बाद फिर से दो दो मैच हारे, एक मैच जीते, तो इनका ऐसा ही सीनेरियो चल रहा है। तो हो सकता है इस मैच के लिए थोड़ी सी टफ इनको यहाँ से उनके टफ ओपोनेंट है सामने सिडनी सिडनी सिक्सर। यहाँ पर लास्ट मैच की बात करूँ तो जॉस ब्राउन और कॉलिन मुनरो दोनों ने ओपनिंग करवाया। हालांकि जॉस ब्राउन हमारे पंट प्लेयर थे, लास्ट मैच की बात करूँ तो सिर्फ बीस या पंद्रह या बीस परसेंटेज सिलेक्शन था, सिक्सटी टू रन करके हमको अच्छे खासे विनिंग जोन में रखे हुए थे। बाकी कॉलिन मुनरो दस रन पे आउट हो गए थे, लेकिन इस भाई साहब को हम लोग ड्रॉप नहीं कर सकते। चाहे तो यहाँ पर हम लोग जोस ब्राउन को ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन मुनरो को ड्रॉप नहीं कर सकते, क्योंकि भाई कंसिस्टेंसी से परफॉर्मेंस दिया है पैंतीस, तैंतालीस, अट्ठानवे। लेकिन इनको मीन्स के ड्रॉप करने के पीछे एक ही रीज़न था कि इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छे नहीं है इस टीम के सामने, सिडनी सिक्सर के सामने, तो इनको थोड़ा सा हम लोग रिस्की खेलना चाहते हो तो इनको ड्रॉप करना चाहते हो तो कर सकते हो। नथन मैक्सवेनी ने लास्ट मैच के एट्टी फोर रन की एक ज़बरदस्त पारी खेली, भाई बंदा ज़बरदस्त खेल रहा था, एट्टी फोर रन, फिर I think run out हो गया था, वरना सेंचुरी तक जा सकता था। ऐसे राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ऐसे ऑफ ब्रेक बॉलिंग करवाई करवाते हैं, बॉलिंग से तो लास्ट मैच करवाई नहीं, बैटिंग से एक बार फिर से आप लोग इनसे उम्मीद करना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि बंदा पॉजिटिव वे में खेल रहा था इसके लिए। सेम बिलिंग्स को आप लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में I think confusion है तीन प्लेयरों के बीच में, सेम बिलिंग्स यहाँ से जिमी पियर्सन और सामने वाली टीम से यहाँ पे जॉस फिलिप है जो कि अच्छे फॉर्म में है, तो कन्फ्यूजन बहुत सारा है, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हो। बजली वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे यहाँ पर, जेम्स बजली, इनको जरूर लेके जाना है। रोस वाइटले की लास्ट बात करूँ, लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की तो विकेट निकाल लिया, और वो भी कब, बीसवीं ओवर्स की गेंदबाजी, आखिरी ओवर्स की गेंदबाजी, तो कंटिन्यूसली नहीं है यहाँ पर ओवर्स वगैरह, तो इनको मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करता। Michael Neser as a player के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस एक बार फिर से मैं दूंगा आपको। स्टेगेटी ने लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाला, कंसिस्टेंट प्लेयर है, इनके ऊपर भरोसा पूरा करना है। मार्क मैट कुहनेमन की बात करो तो इनको एज अ डिफरेंशियल में ट्राई करेगा, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी, इसके पहले भी यहाँ पर बंदे ने तीन विकेट एक बार निकाली हुई, तो भरोसा कर सकते हो। स्विप्सन इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है और शायद स्विप्सन की जगह पर आज बदलाव भी कुछ हो सकते हैं, तो शायद यहाँ पर टीम एक फास्टर को खिलाना चाहेगी इनकी जगह पर, स्विप्सन की जगह पर हो सकता है, कोई बात नहीं। आ, बाकी स्पेंसर जॉनसन को अभी तक मौका मिला नहीं, रेनशो आउट ऑफ स्क्वाड हो गए हैं। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें पर विकेट कीपिंग सेक्शन की तो जोसवा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से आप लोग बिलिंग्स को भी लेके जा सकते हो। पियर्सन ने पहली दोनों मैच के अंदर फोर्टी प्लस की पारी खेली हुई, तो इनको भी ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो मैंने यहाँ से जेम्स विंस, कॉलिन मुंद्रो और मेरा फेवरेट एक बार फिर से यहाँ से ट्रंप कार्ड और जॉस ब्राउन हमारी टीम के अंदर रहेगा। बाकी आप लोग यहाँ पर नथन मैकस्वेनी को ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। अदरवाइज जो ऑप्शंस की बात करूँ तो जॉर्डन सील की अच्छी चॉइस है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर उनका थोड़ा सा नीचे है, वही बात है, इसके लिए मैंने इनको ड्रॉप किया हुआ है। बाकी इस मैच के लिए कुर्तिस पीटरसन भी खेलते हुए नजर आ सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से नसेर, शिन एबॉट, इनके अलावा यहाँ से हेडन केयर और बजली को लिया हुआ है। भाई नसेर ने जो लास्ट मैच के अंदर कैच की थी ना, एक बार जाके जरूर देख लीजिए, भाई साहब ने ज़बरदस्त कैच किया था भाई। आई थिंक मैंने अभी तक इन ऐसा कैच अभी तक देखा नहीं है, तो भाई साहब <laughs> ज़बरदस्त, इसके लिए काफ़ी अच्छा लगा था देख के। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो ऐसे स्टेकेटी के साथ बेन वासिस और यहाँ पर क्रिस जॉर्डन शायद खेलते हुए नजर आएंगे, इसके लिए मैंने इनको लिया हुआ है। अदरवाइज यहाँ से ऑप्शंस की बात करूँ तो जैक्सन बर्ड या कुहनेमन को अपने हिसाब से ट्राई कर सकते हो। स्विप्सन इतने अच्छे फॉर्म में है नहीं। कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए यहाँ पर मेरी चॉइस हेडन केयर कैप्टन रहेगी। वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पर स्विप्सन को किया हुआ है, सॉरी सीन एबॉट को किया हुआ है। अदरवाइज ऐसे नसेर है, यहाँ से क्रिस जॉर्डन है, इन दोनों को आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, याद रहेगी जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। एक और कैप्टन की चॉइस है जोसुआ फिलिप है, जो कि सेफ कैप्टन की चॉइस भी रह सकते हैं। बाकी टीम आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है और टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना और साथ ही में यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।